बिना आलू को उबाले, बिना धूप में सुखाए, एकदम इंस्टेंट आलू का chipsrecipe लाई हूँ। फटाफट से ये बन के तैयार हो जाएगा। मुश्किल से पाँच मिनट लगेंगे आलू के चिप्स बनाने में और आप इसे साल भर स्टोर करके खा सकते हो और घर में व्रत वाले व्यक्ति को भी दे सकते हो। फटाफट से ये तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके साथ मैंने ढेरों टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर किए जिससे आपका आलू का चिप्स काला नहीं पड़ेगा। तो चलिए देर किस बात की है। सबसे पहले मैं यहाँ पे नमक का पानी बनाऊंगी। तो यहाँ थोड़ा सा मैंने पानी लिया है, तीन चार चम्मच, और इसमें सेंधा नमक डाला, यानी व्रत के लिए। ये पानी क्यों बनाया जाता है मैं आगे आपको बताऊंगी, बहुत ही सीक्रेट है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आपको देख लेना आलू हरे वाले तो नहीं है, उसे निकाल देना है, अच्छे वाले आलू लेना है और इन्हें अच्छे से धो लेना है ताकि इसकी मिट्टी वगैरह जो भी है निकल जाए। वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिएगा, एकदम सफ़ेद सफ़ेद से आलू के चिप्स बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने आलूओं को धो लिया है, मीडियम साइज़ का आलू यहाँ पे देखो हमने चुन के रख लिए हैं। अब इन्हें हम छील लेते हैं। ज़्यादा बड़ा आलू रहता है ना उसके चिप्स टूट जाते हैं और ज़्यादा छोटा भी रहता है तो बढ़िया नहीं दिखता है, मीडियम साइज़ का अच्छा रहता है। अब यहाँ मैं एक कटोरी पानी मैंने बड़े से बर्तन में रखा था और यहाँ पे मैंने बर्फ़ डाल दिया है। अब आलूओं को छील छील के इसके अंदर हमें डाल देना है, छीलते जाना है और आलू को इसमें रखते जाना है। देखना इस बर्फ़ से कितने बढ़िया हमारे आलू के चिप्स बनके तैयार हो जाएंगे। तो जब तक ये बर्फ़ पिघलती है तब तक के लिए हमें इसके अंदर छोड़ देना है, ज़्यादा इंतज़ार हमें नहीं करना है। अब देखिए बर्फ़ पिघल गई है, तो बस इन आलूओं को निकाल लेना है। फ्रेंड्स अगर यहाँ तक वीडियो आपने मेरी देखी है तो प्लीज़ लाइक कर देना। अब देखिए दोस्तों बर्फ़ डालने से हुआ क्या है, जो एक्स्ट्रा स्टार्च है ना आलू का वो निकल गया, जिससे क्या होगा चिप्स हमारे एकदम खिले खिले से बनेंगे। और बर्फ़ डालने से क्या होगा, जो हमारे आलू का चिप्स बनेगा ना वो काले नहीं पड़ेंगे, लंबे समय तक सफ़ेद रहेंगे, इसीलिए बर्फ़ का इस्तेमाल किया है। अब अब यहाँ पे चिप्स काटने वाली आपकी कोई भी मशीन ले लेना है जिससे आप चिप्स काटते हो। तो यहाँ पे सावधानी से धीरे धीरे चिप्स काट लेना है। फटाफट से काटेंगे तो छोटे छोटे आधे आधे कटते हैं, तो धीरे धीरे कट करना है। इस तरीके से देखिए कट हो गया है आलू के चिप्स। अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि तेल कैसा पसंद करना है। तेल एकदम धुआंधार ही गरम लेना है हमें, तेल बिल्कुल भी ठंडा नहीं रहना चाहिए। अगर तेल ठंडा रहेगा तो जो आलू का चिप्स एकदम नरम पड़ जाएगा, इसीलिए तेज आंच में इसे फ्राई करना है। आप चाहो तो डायरेक्टली इसके अंदर घस सकते थे आलू को, लेकिन उससे क्या है जलने की संभावना रहती है, कढ़ाई वगैरह गिर सकती है।
अब देखिए जो नमक का पानी हमने बना के डाला था ना, बबल शांत हो जाते हैं तब इसमें डाल देना है। और फिर से ये देखिए बबल्स ऊपर आ गए हैं, तो ये थोड़ा सावधानी से हमें डालना है नमक का पानी। नमक का पानी डालने से क्या होता है, जब अगर हम पीछे से नमक इसके अंदर ऐड करेंगे ना तो वह नमक पानी रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से हमारा जो चिप्स है वो नरम पड़ जाता है। अगर हम तेल में ही ये नमक का पानी डाल देते हैं, जिसके वजह से क्या होता है, आलू के चिप्स में नमक आ जाता है अच्छे से और वो आपको इसमें ज़्यादा कढ़ाई में आलू का चिप्स भरना नहीं है, बस एक एक ही फ्राई करना है।
इसलिए मैंने एक एक करके डाला है। यहाँ पे याद रखना है आप पानी नहीं छोड़ता, इसलिए तेल में डाला जाता है। अब ये देखिए आलू का चिप्स यहाँ पे हमारे एकदम क्रिस्पी करारा बन के तैयार हो गया, दिख रहा है ना एकदम सफ़ेद सफ़ेद।
ज़्यादा भर देंगे तो उससे क्या होगा, तेल ठंडा हो जाएगा। और अच्छे से इन्हें तैरने देना है तभी कढ़ाई में अच्छे से आलू का चिप्स बन के तैयार होगा।
इस तरीके से सभी आलू के चिप्स आप बना सकते हो। बस याद रखना है कि आपको तेल।
गरम लेना है। अब ये पहला बैच मेरा जब मैंने बनाया तो तेल ठंडा हो गया था, फिर से तेल को अच्छे से गरम करना है। जब इसके बबल शांत हो जाएंगे और ये देखिए आलू का चिप्स बन के तैयार हो जाएगा। इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको आलू के चिप्स बनाने में बिल्कुल झंझट नहीं होगी। बिना उबाले बिना धूप में दिखाए यहाँ पे हमारे आलू के चिप्स इंस्टेंट बन के तैयार हो जाते हैं, जिसे आप साल भर स्टोर करके खा सकते हो। मतलब बच्चों को बार-बार दुकान पे जाने की ज़रूरत नहीं है, घर पे बनाइए और हेल्दी खिलाइए। और इसे मैंने व्रत के लिए भी बनाया है। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़े से जो आलू के चिप्स हैं इसे मैंने साइड में निकाले क्योंकि वो नरम पड़ गए थे। तो फिर से क्या करना है, तेज आंच पे इसे फ्राई कर लेना है। थोड़े से देखिए ये लाल हो जाएंगे जब हम डबल से फ्राई करेंगे तो, लेकिन एकदम क्रिस्पी करारा ये भी हो जाएंगे। तो मैंने जो नरम थे ना उन्हें साइड में कर लिए थे और फिर से इन्हें फ्राई कर लिए थे। आशा करती हूँ ये आलू के चिप्स आपको बहुत पसंद आएंगे और आलू के चिप्स बनाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए बढ़िया, इसे मैंने व्रत के लिए बनाया है, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आए थे। तो बर्फ़ डालिए और आलू के चिप्स बनके तैयार हो जाएंगे। है ना मज़ेदार रेसिपी। ये देखिए इसकी आवाज़ सुनिए, एकदम क्रिस्पी करारा बेहतरीन बना है बिना किसी झंझट से। और मैं इसे स्टोर करके रख दूंगी डब्बे में भर के। ये देखिए पूरा डब्बा भर गया था। मिनिमम छः आलू मैंने लिए थे, ज़्यादा आलू नहीं लिए।